हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। और ये है मॉर्निंग का टाइम और नाश्ता वगैरह करके हम लोग फ्री हो गए थे। तो फिर इसके बाद जो है काफ़ी तेज़ धूप निकल रही थी, तो मैंने सोचा आज ये मिर्ची धूप में सुखा दूँ। और ये काफ़ी सीली हुई थी मिर्च, तो घर पे कोई भी नहीं था। और फिर मैंने जो है इसे ज़मीन पे रख के गेट खोल के ऊपर छत पे जा रही थी सुखाने के लिए, क्योंकि हमारी बालकनी में ना धूप नहीं आती है, तो कोई भी चीज़ सुखानी होती है ना तो छत पे ही जाना पड़ता है, क्योंकि फिर अच्छी तरीके से धूप लग जाती है छत पे, फिर उसी दिन पिस जाती है फिर मिक्सी में। तो यहाँ पर जो है बार बार नीचे रखना पड़ रहा था, क्योंकि गेट खोलने के लिए भी कोई भी नहीं था। तो मैं अब छत की गेट पे आ गई हूँ, जो छत पे हमारा टॉप पे जो जीने का गेट है, तो उसे खोल के अब मैं छत पे आ गई हूँ। और आप देख रहे होंगे कि कितनी तेज़ धूप है, मतलब पैर भी नहीं रखा जा रहा था, इतनी तेज़ धूप थी। और फिर मैंने जो है कपड़े पे फैला दी सारी मिर्च, ताकि अच्छी तरीके से धूप लग जाए, क्योंकि फिर अच्छी तरीके से बहुत जल्दी पिस जाती हैं अगर अच्छे से धूप लग जाती है तो। और फिर मिर्ची सुखाने के बाद फिर मैंने देखा कि फ्रिज भी काफ़ी गंदा हो रहा था। तो क्योंकि मेरा बेटा ना फटाफट से चीज़ें निकालता है फ्रिज में से और क्या कहते हैं एकदम बंद कर देता है, तो इससे क्या होता है कि कोई भी चीज़ है लिक्विड अगर रखा होता है ना, कोई भी लिक्विड अगर बर्तन में रखा होता है ना, तो वो झलक जाता है, मतलब हल्का सा गिर भी जाता है, वो वहीं पर जम जाता है। कितना भी साफ़ करो तो लेकिन हमेशा हर दूसरे तीसरे दिन गंदा ही हो जाता है। तो फिर यहाँ पर मैं फ्रिज साफ़ कर रही थी और फ्रिज साफ़ करने के लिए मैंने जो है पानी में, सिंपल पानी में बेकिंग सोडा डाला और फिर जो है कॉटन के कपड़े से इसे साफ़ कर रही थी, क्योंकि बेकिंग सोडा के पानी से अगर आप फ्रिज को साफ़ करोगे ना तो फ्रिज में जो स्मेल है ना वो दूर हो जाती है और बड़ी फ्रेशनेस फील होता है, मतलब काफ़ी फ्रेश, मतलब अच्छी तरीके से साफ़ हो जाता है फ्रिज। तो वैसे तो मैं क्लीन करती रहती हूँ, वीकली हम लोग सब्जी लेकर आते हैं, तो मतलब सब्जी रखने से पहले हमेशा कपड़े से मैं क्लीन करके ही फ्रेश सब्जी रखती हूँ। लेकिन इस बार मैंने सोचा डीपली इसको क्लीन कर दूँ मैं फ्रिज को, क्योंकि डीपली मंथ में डीपली क्लीन करना भी ज़रूरी होता है, क्योंकि कोने पे कहाँ कोई चीज़ जमी होती है पता भी नहीं चलता। तो यहाँ पर मैं फ्रिज की सारी स्लाइड निकाल के और सरफ से साफ़ कर रही थी, क्योंकि कपड़े से अच्छी तरीके से साफ़ हो नहीं पाती है, हम कर तो देते हैं लेकिन हो नहीं पाती है। तो ये एकदम चमक गई थी, हल्के से मैंने सरफ से कर दिया तो एकदम चमक गई थी ये। और फिर इसके बाद जो है फ्रिज जो है बाहर से भी कितना हम लोग कितना भी करते हैं ना तो गंदा ही हो जाता है। और यहाँ पर फ्रिज क्लीन करने के बाद फिर मैंने मशीन लगाई थी मॉर्निंग में, तो फिर उसके बाद बहुत जल्दी कपड़े सूख गए थे क्योंकि काफ़ी तेज़ धूप थी। तो मैं फ्रिज साफ़ करने के बाद मैं कपड़े लेने के लिए आ गई थी छत पे और काफ़ी जल्दी सूख गए थे कपड़े। और जो है बहुत ज़्यादा कपड़े धोए थे मैंने आज, मतलब काम ही इतना हो गया था ना आज घर का, तो काफ़ी ज़्यादा थक गई थी मैं।
और फिर उसके बाद कपड़े धोने के बाद फिर सारा काम फिनिश हो गया था, तो फिर लास्ट में ही मैं नहाई थी। फिर उसके बाद जो है बालकनी में बिल्कुल भी धूप नहीं आती हमारे, लेकिन आप मतलब ये है कि आप जो हैंगर में आप देख रहे होंगे कि हैंगर में भी टॉवल वगैरह भी सुखानी होती है ना, तो मैं हैंगर पे लगा के विंडो की हुक पे डाल देती हूँ, तो थोड़ा बहुत हल्की फुल्की आती भी है ना तो उससे टॉवल वगैरह भी सूख जाती हैं। तो मुझे लंच भी बनाना था और यहाँ पर मैंने मॉर्निंग में दाल बना दी थी और दाल के साथ मैं दोपहर को चावल ही बनाती हूँ। और फिर जो है बेटा भी स्कूल से आने वाला था और चावल भी मैं बनाती हूँ, कुकर में नहीं बनाती क्योंकि कुकर के चावल हमें पसंद नहीं आते। और फिर यहाँ पर जो है पानी जब गर्म हो जाता है तो फिर मैं उसमें चावल डाल देती हूँ और फिर धीरे धीरे गैस पे ये बनते रहते हैं और फिर मतलब एकदम खिले खिले बनते हैं। और जो यहाँ पर चावल बन गए थे तो मैं चावल का माड़ भी फेंकती नहीं हूँ, संभाल के रखती हूँ। एक कटोरी तो ज़रूर निकालती हूँ क्योंकि स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है ये चावल का माड़। और जो एक कटोरी संभालने के बाद मैं जो भी एक्स्ट्रा माड़ होता है वो फेंक देती हूँ। तो जो माड़ है चावल का पानी है उसे ठंडा होने के बाद मैं फ्रिज में रख देती हूँ और फिर उसके बाद फेस को क्लीन करके उस पर लगाओ ना, और 1-1.5 घंटे बाद लगा के और नॉर्मल पानी से धो दो तो बहुत अच्छी स्किन हो जाती है। पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है, मतलब स्किन की प्रॉब्लम मोस्टली दूर हो जाती है अगर इस पानी को लगाओगे अपने फेस पे, स्किन पे। तो यहाँ पर हमारा लंच बन के तैयार हो गया है। देख रहे होंगे आप कितने खिले हुए चावल बनते हैं। अगर आप मतलब पानी में डाल, गर्म पानी में डाल के बनाओगे ना चावल तो बहुत खिले खिले चावल बनते हैं और बन भी जाते हैं फटाफट। और ये मैंने बिना भिगोए बनाए हैं यहाँ पर। और ये है इवनिंग का टाइम और मैं लेके आई थी, काफ़ी अच्छी धूप लग गई थी मिर्ची को क्योंकि काफ़ी अच्छी धूप निकल रही थी, तो यहाँ पर मैं छत से लेके आई मिर्चियों को। और आप देख रहे होंगे कितनी सारी डंडियाँ निकली हुई हैं, मतलब काफ़ी देर लगी थी मुझे मिर्च की डंडियाँ निकालने में। और फिर डंडियों को निकाला मैंने, फिर उसके बाद पीसा और हाथ में जलन भी मच रही थी। और फिर मैंने उसके बाद मैंने अच्छी तरीके से साफ़ भी किए हाथ, फिर भी जलन हट नहीं रही थी, तो फिर मैंने देसी घी लगाया हाथों पे, तब जाके जलन हटी हाथों पे से। और यहाँ पर जो है मैं पीस रही हूँ मिर्च। मैं घर की मिर्च यूज़ करती हूँ, मुझे मार्केट की मिर्च पसंद नहीं आती है। इसे थोड़ा सा भी सब्जी में डाल दो ना तो काफ़ी होती हैं। तो इसे मैं घर की पिसी हुई धनिया और मिर्च मैं घर का पिसा ही यूज़ करती हूँ। और इसमें जो है मैं चिली फ्लेक्स भी निकाल लेती हूँ, मोटा मोटा मिर्ची को पीसो। तो ये देखिए चिली फ्लेक्स मैंने निकाल लिया है। बस मिर्ची को बारीक मत पीसो, मोटा मोटा पीसो। ये चिली फ्लेक्स हमारे तैयार हैं जो कि मार्केट में भी मिलते हैं, लेकिन मैं घर पे पीस लेती हूँ। जब भी मिर्च पीसती हूँ हमेशा थोड़ा सा ज़रूर निकाल लेती हूँ चिली फ्लेक्स, जो कि पिज़्ज़ा वगैरह जब भी मैं बनाती हूँ तो उसमें यूज़ हो जाता है ये।
तो फ्रेंड्स यहीं पर मैं व्लॉग का एंड करती हूँ। अगर व्लॉग पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नए व्लॉग के साथ। Take care, bye bye.